राधे राधे सभी को। ये देखिए मैंने यहाँ दो बड़े चम्मच बेसन लिया है। इसमें थोड़ी सी लाल मिर्ची, थोड़ा नमक, करस किया हुआ साबुत धनिया, जीरा और थोड़ी अजवाइन हाथ से क्रश करके डालेंगे। और थोड़ा सा इसमें मोइन के लिए हम ऑयल डालेंगे और इसको पानी थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक सॉफ्ट डो लगाएँगे। पानी ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि बेसन हमेशा पानी कम लेता है। और इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। इसके बाद बिल्कुल थोड़ा थोड़ा आटा लेकर हम इसके गट्टे बनाएँगे। गट्टे एकदम लंबे लंबे बनाएँगे, पतले पतले। ये देखिए हाथ से ऐसे ज़ोर देते हुए भी बना सकते हैं और दोनों हाथों से ज़ोर लगाकर भी हम इसके पतले पतले गट्टे बना सकते बना सकते हैं। हमारी दादी नानी इसी तरीके के गट्टे बनाया करती थी। ये सब्ज़ी बहुत ही वैसे तो बहुत ही पुरानी है, हमारे घरों में हमेशा से ऐसे बनाया जाता था, लेकिन अब ये मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बनाना बता रही हूँ। ये जब भी सब्ज़ी बनाएँ तो थोड़ा सा आटा ज़्यादा लगाएँ, क्योंकि इसकी जो अपन लास्ट में थोड़ा सा आटा बचा के अगर हम इसकी दो रोटियाँ बना लेंगे और दही के साथ खाएँगे तो वो बहुत अच्छी लगती हैं। ये रोटियाँ बिल्कुल अपनी सिंपल रोटियों के जैसी ही बनती हैं। अब देखिए अपन सब्ज़ी की बनाने की तैयारी करते हैं। सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने ये एक बर्तन में ऑयल गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है और उसमें गर्म होते जीरा डाल दिया है। इधर हम इसका जो मसाला है वो तैयार करेंगे। दो चम्मच मिर्ची, एक चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच हल्दी और मैं इसमें दो चम्मच धनिया पाउडर डालूँगी और इसको पानी से हम अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर सब्ज़ी के अंदर डालेंगे। सीधा मसाला नहीं डालना है, वरना जल जाता है। इस मसाले को हम ऑयल में छोड़ेंगे और इसको अच्छे से पकाएँगे। इस मसाले को हम चम्मच से चलाते हुए पकाएँगे। दो मिनट हो चुके हैं, देखिए हमारा मसाला पक चुका है। इस पॉइंट पे हम इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे। हमारा पानी जब अच्छे से खोलने लगे, तब हम उसमें सारे बेले हुए गट्टे डाल देंगे और इसको ऐसे ही उबलते हुए 10-15 मिनट तक सीखने देंगे। तब तक हमारा जो बेसन की रोटी है वो तैयार कर लेंगे। ये नॉर्मल रोटियों जैसी बनाई जाती है। ये दोनों रोटियाँ बन के तैयार होती हैं, ये दही के लिए और ये अपने गट्टे की सब्ज़ी के लिए हम प्लेन रोटी भी बनाएँगे साथ में। ये देखिए हमारा लंच बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप सबको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताएँ। और ये सब्ज़ी हमारी बन के भी तैयार हो चुकी है। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।